राम राम किसान मित्रों, अभी आप उर्वरक की बोरी पर सिर्फ इतना देखते हैं प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, लेकिन अब आने वाले समय में आपको ये नाम तो लिखा मिलेगा, साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी की फ़ोटो भी छपेगी और साथ ही में कुछ मैसेज है जो भी लिखा रहेगा। तो यह मैसेज क्या है और क्यों प्रधानमंत्री जी की फ़ोटो छपेगी, आज की इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे। तो जानकारी अगर अच्छी लगे तो अपने अन्य किसान मित्रों के साथ साझा भी ज़रूर कीजिएगा और उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा। कुछ किसानों को उर्वरक की किल्लत का सामना इसलिए करना पड़ जाता था क्योंकि उनकी मनचाही जो कंपनी थी उसकी उर्वरक उन्हें मिल नहीं पाती थी। जैसे वो किसान की चाहते हैं और हल की यहाँ पर जो उपस्थित है तो वो उसे नहीं लेते थे, बल्कि किसान की जो यूरिया है उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ते थे। तो इसी अंतर को ख़त्म करने के लिए जो है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना लागू की गई, जिसके अंतर्गत ये कर दिया गया कि यह भारत यूरिया है। कंपनी का नाम सीधे हटा दिया गया। पहले किसान यूरिया है, ये शक्तिमान यूरिया है, ऐसा नाम हटा करके भारत यूरिया कर दिया गया। और इस क्रम में चार जो हैं प्रोडक्ट रखे गए हैं, जैसे यूरिया है, एनपीके है, डीएपी है, एमओपी है, जिन पर भारी सब्सिडी भी मिल रही है। साथ ही इसमें जो है सिंगल सुपर फास्फेट भी आता है, जिस पे सरकार सब्सिडी दे रही है, लेकिन इसके बोरे के किसी कलर को डिफाइन नहीं किया गया है। तो इस वजह से ये आज भी अतरंगी कलर में ही आ रहे हैं। इनके बहुत ही अतरंगी अतरंगी कलर आते हैं, जिस कंपनी का जैसा कुछ था वो वैसा बना रहे हैं और अपने नाम से दे रहे हैं, तो उनका नाम आज भी चलता है सुपर फास्फेट में। अब इस योजना को चलाने का एक उद्देश्य जो था अंतर खत्म करना, वो आज देखा जाए तो काफ़ी हद तक ख़त्म हुआ है, लेकिन आज भी कुछ किसान जो हैं वो कंपनी के नाम से जो है उर्वरक चाहते हैं। तो योजना अच्छी खासी चल रही थी, लेकिन इसी बीच इस योजना में एक थोड़ा सा चेंज किया गया है, जिसमें अब प्रधानमंत्री की फ़ोटो छपेगी और एक छोटा सा मैसेज लिखा होगा। मैसेज का अर्थ क्या है ये भी मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। तो देखिए, इस लोगो के जो ये ट्रैक्टर वाला लोगो दिख रहा है, इसी के आसपास जो है प्रधानमंत्री जी की फ़ोटो छपेगी और वहाँ पर एक मैसेज लिखा होगा, किसानों से मेरी अपील है, आप रासायनिक उर्वरक का कम और संतुलित इस्तेमाल करके धरती माँ को बचाने में एक महान कदम उठाएं, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। ये ऐसा मैसेज लिखा होगा और बगल में एक जो है प्रधानमंत्री जी की फ़ोटो छपी होगी। तो अभी के जो प्रधानमंत्री हैं वो नरेंद्र मोदी जी हैं। भविष्य में कौन होता है ये कौन कह सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि इसे जो है प्रचार प्रसार के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। कुछ लोग इसे कह सकते हैं कि जो है पार्टी अपने प्रचार के लिए प्रयोग कर रही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। इसकी सच्चाई जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, कृषि वैज्ञानिकों ने इस बात को पता लगाया है कि किसान ज़्यादा उर्वरक का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि खपत को देखते हुए पता चल ही जाता है। इससे जो है मिट्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही है, प्रोडक्शन घट रहा है धीरे धीरे। तो इसी क्रम में ज़रूरी किया गया है कि अगर खाद का संतुलित इस्तेमाल किया जाए तो अच्छा उत्पादन भी मिलेगा, भूमि भी बचेगी। और दूसरी बात, जो भारी सब्सिडी दी जा रही है, आप देख सकते हैं एक बोरी जो यूरिया की वास्तविक कीमत क्या है, जो कि किसान को दो सौ छियासठ रुपये पचास पैसे, जो कि इतने में रेट में कभी नहीं मिलती है, लेकिन दो सौ तीन सौ रुपये तक मिल जाती है। और उसका एक कारण है जिसके बारे में आप अगर जानना चाहें तो कमेंट कीजिएगा, उसमें मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा। और इसमें सरकार का सबसे बड़ा खेला रहता है, क्योंकि सरकार इसमें काफ़ी ज़्यादा मुनाफा लेती है, तभी ओवर रेट का खेल जो है वो चलता है। खैर, हम अपने मुद्दे पर आते हैं। तो ये भारी भरकम जो सब्सिडी है वो आपके ही पैसों से चुकाई जाती है, तो इसे आप ज़्यादा प्रयोग करते हैं, इससे जो है मिट्टी भी ख़राब हो रही है और दूसरा है जो उत्पादन भी ज़्यादा नहीं मिल पा रहा है। तो इस क्रम में जो है ये मैसेज लिखा गया है और इस मैसेज का सीधा सीधा जो ये नहीं है कि आप इस यूरिया का कम इस्तेमाल कीजिए, इसका सीधा सा टारगेट है कि जो नैनो यूरिया आई है या नैनो डीएपी आई है आप उसका प्रयोग करें, क्योंकि वो संतुलित है और काफ़ी कम मात्रा में है। एक जो 500 सौ एम एल की बोतल है वो एक बोरी के बराबर है, तो कितना कम में कितना ज़्यादा आपको बेनिफिट दे रहा है। लेकिन वैसे मैं रिजल्ट्स की बात करूं तो यूरिया को जो नैनो यूरिया आई है उसका काफ़ी लोगों ने इस्तेमाल किया है, लेकिन उसके पॉजिटिव रिजल्ट ज़्यादातर किसान नहीं कह रहे हैं, उसके उसे नैनो यूरिया को बेकार ही कह रहे हैं, क्योंकि इसके अपेक्षाकृत उसके उतने पॉजिटिव रिजल्ट देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं। तो अगर आप नैनो यूरिया या नैनो डीएपी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो भी आप संतुलित मात्रा में जो है जो भी रासायनिक उर्वरक प्रयोग कर रहे हैं वो प्रयोग करें और जैविक खाद को प्रयोग करना कदापि न भूलें, क्योंकि जब तक कार्बन की मात्रा आपकी मिट्टी में नहीं होगी तब तक आप अच्छा उत्पादन नहीं ले सकते हैं, चाहे कितना ही आप रासायनिक उर्वरक का प्रयोग कर लें। इस बात को आप नोट कर लीजिए। तो आप कार्बनिक खाद की मात्रा को बढ़ाइए। अगर आपके पास सड़ी गोबर की खाद है तो उसे डालिए, नहीं है तो जैविक आ रहा है या फिर जो फास आ रहे हैं उनका आप प्रयोग कीजिए, जिससे कि कार्बन की मात्रा बढ़े और आपको अच्छा खासा उत्पादन मिले। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ आपको ऐसी ही और जानकारियों के साथ अगली वीडियो में। तब तक अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि फटाक से आपको वीडियो की जानकारी मिल जाया करे जैसे ही मैं वीडियो को अपलोड करूं। तो मिलता हूं एक और वीडियो में जो लाएगी आपके खेतों में हरियाली, देगी आपको खुशहाली। जय जवान जय किसान।